Elite Study platform पर आप सभी का पुनः स्वागत है। इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे Himachal Pradesh public service commission Shimla तथा Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur के द्वारा पांच नई नोटिफिकेशन निकाली गई है। क्या क्या नियम है, कौन कौन सी परीक्षाएं हैं, कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक का जो प्रकोप बढ़ता जा रहा है हमारे प्रदेश में भी, उसके कारण बाधित हुई है, उन्हें रीशेड्यूल किया जाएगा। संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी। साथ में याद रखिए, काफ़ी सजगता से काम लीजिए। कोविड नाइन्टीन काफ़ी तीव्र गति से और वायरस कुछ स्ट्रांग होता हुआ भी दिख रहा है, तो इस बीच में आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा और आगे की अपनी परीक्षाओं की तैयारी आप उसी के अनुरूप करते रहिए। Elite Study प्लेटफॉर्म द्वारा जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की परीक्षा के लिए नवीनतम सिलेबस पर आधारित एक किताब तैयार की गई है। इस किताब में साठ चैप्टर्स है और साथ में आपको यहाँ पर पाँच सौ उनचास पेजेस की एक किताब है। इसमें दस पुराने प्रश्न पत्र भी सॉल्व किए गए हैं, मॉक टेस्ट है। एक काफ़ी बेहतरीन किताब मानी जा सकती है। इस किताब को परचेज करने से पहले आप इस वेबसाइट पर जाइएगा, elite study co dot in. जब आप इस वेबसाइट पर जाएंगे, उसके नीचे इस बुक के ऊपर क्लिक कीजिएगा, साथ में आपको इसकी पूरी के पूरे कंटेंट्स की डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। उसके बाद आप इस किताब को परचेज़ कीजिए। साथ में आप Elite Study current affair के जो करंट अफेयर्स है, जिसमें सम्मिलित है हिमाचल प्रदेश के करंट अफेयर्स, गिरिराज समाचार पत्र का सारांश, राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं का सटीक सारांश, इन करंट अफेयर्स के साथ भी अपनी तैयारी को आगे बढ़ाइए। हिमाचल प्रदेश सामान्य ज्ञान को मजबूत करने के लिए हिमाचल प्रदेश एक समग्र अध्ययन किताब के साथ में अपनी तैयारी को आगे की बढ़ाइए। सबसे पहली नोटिफिकेशन जारी की गई है Himachal Pradesh public service commission Shimla के द्वारा इक्कीस ग्यारह दो हज़ार बीस को। इसमें कहा गया है कि जो कोविड नाइन्टीन है उसके कारण जो एचपी जुडिशियल सर्विसेज का मेन एग्जामिनेशन होना था, जो कि पहले शेड्यूल हो चुका था पच्चीस ग्यारह दो हज़ार बीस टू अट्ठाईस ग्यारह दो हज़ार बीस, the further schedule for conduct of said examination will be issued in due course of time. ठीक है जी, आ, तो अब इसको फिर से करेंगे यहाँ पे, ठीक है, इसको पोस्टपोन कर दिया गया है। आगे आपको ये इन्फॉर्मेशन करेंगे। इसी तरह की नोटिफिकेशन इनकी वेबसाइट पे भी आई और हमारा भी प्रयास रहेगा कि आप हम आप हम आपको यहाँ से अपडेट करें। सेकेंड नोटिफिकेशन भी पब्लिक सर्विस कमीशन शिमला के द्वारा जारी की गई है इक्कीस नवंबर दो हज़ार बीस को। ये संबंधित है लेक्चरर स्कूल न्यू इंग्लिश से, जिसका शेड्यूल किया गया था, इवेल्युएशन ऑफ डॉक्यूमेंट्स चल रहा था तेईस नवंबर दो हज़ार बीस टू छब्बीस नवंबर दो हज़ार बीस तक। अब देखिए, the candidates who have been called for these days are hereby informed not to report for the above purpose. अब उन्हें इस दिनांक पे जाने की आवश्यकता नहीं है। The fresh schedule for conduct of evaluation for the said post will be issued later. Due to COVID nineteen pandemic के कारण ही लेक्चरर स्कूल न्यू की जो इवेल्युएशन ऑफ डॉक्यूमेंट थी उसे भी स्थगित कर दिया गया है। नवीनतम जानकारी कुछ ही दिनों में इशू की जाएगी।
उसके बाद आगे चलते हैं HP staff selection commission Hamirpur की तरफ। इनके द्वारा भी एक नोटिस जारी किया गया है, important notice for information of the candidates for the post of supervisor, post code 774। तो ये कैंडिडेट्स है, यहाँ पे देखिए इनके नाम है पलक और प्रेम चंद्रा यादव। इन, इनको क्या करना होगा, मैट्रिक और प्लस टू का यदि इन्होंने हिमाचल प्रदेश शिक्षा बोर्ड से की है तो ये triple S B dash H P at the rate N I C dot in Himachal Pradesh से की है, ठीक है जी। यहाँ पे ऐसा मेंशन नहीं किया है। यदि इन्होंने बाहर से की है लेकिन इनके पास बोनाफाइड हिमाचली है तो तीन दिन के अंदर अंदर triple S B dash H P at the rate N I C dot in पर अपने डॉक्यूमेंट्स फॉरवर्ड कर दीजिएगा। अगला नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी किया गया है laboratory assistant post code seven seven eight के लिए। इसमें भी कहा गया है, देखिए the written test for the above mention post advertise by, ठीक है, जो इसका नंबर है, conduct by the commission 29 November 2020 morning session and eligibility criteria as per the rule is the post. देखिए यहाँ पर थोड़ा सा इसमें संशोधन किया गया है। तो एलिजिबिलिटी का जो क्राइटेरिया है यहाँ पे प्लस टू किया होना चाहिए, किसमें जी, साइंस, साइंस के साथ में आपने फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी पढ़ा होना यहाँ पे मैंडेटरी किया गया है, ठीक है जी। और उसके अलावा ये जो आयु सीमा है 18 से 45 वर्ष निर्धारित की गई है और उसका जो निर्धारण है 1/1/2020 से किया जाएगा। अगली नोटिफिकेशन जारी की गई है पोस्ट कोड सेवन नाइन सिक्स सात सौ छियानवे कोड, जो कि संबंधित है आपका जेई की पोस्ट से, ठीक है, जेई मैकेनिकल के लिए। यहाँ पर भी ये कैंडिडेट है, इनको कहा गया है कि आपने वही मैट्रिक और प्लस टू यदि आपने हिमाचल प्रदेश से की है तो अपने डॉक्यूमेंट फॉरवर्ड कीजिए। यदि आपने नहीं की, आपके पास बोनाफाइड ऑफ हिमाचली है, तब भी आपने क्या करना है, आपने बोनाफाइड ऑफ हिमाचली को triple S B dash H P at the rate N I C dot in पर भेजना है। कैंडिडेट का नाम है हर्ष शेखर जसवाल। तो स्टूडेंट्स ये थी सारी जानकारी और आज आपका सेट का पेपर भी आप सबको हमारी टीम की तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। शाम को मिलेंगे, सेट के पेपर के ऊपर विश्लेषण करेंगे। पहला पेपर आपको जल्दी ही जारी कर दिया जाएगा बारह साढ़े बारह बजे के आसपास। आप बने रहिए हमारे इस प्लेटफॉर्म पे और भी नवीनतम जानकारी हम आपको देते रहेंगे। तब तक आप Elite Study प्लेटफॉर्म की बुक्स के साथ में अपनी तैयारी कीजिए। Thank you very much. Keep watching Elite Study YouTube channel.